गुड मॉर्निंग enduring तो आज मैं आपको इंगलिज का उवक्षिध दोंगे सेकें वाला फास्टबाला में पहले पहज चुकी हूँ यहें सेकेंड वाला तो आज सेकेंड वाला यही में क्या-क्या हे करने को वो में दिखाते हूँ यह है circle the correct combination यहाँ पर capital A और small A है लेकिन यहाँ पर capital K के साथ small L है तो यहाँ पर इन दोनों से सही कौन है जो सही है उस पर correct answer री circle देंगे यह है आपका circle the correct correct ले आलफा विट लेटर को हमको choose करना है यह है next यह है हमारा second question second question में क्या है circle the word which doesn't be to the given vowel sound तो यहाँ पर क्या दे गई है आपको क्या करना है यहाँ पर यहाँ पर five vowels letter लिखी गई है तो हमें क्या करना है जो ए भावल को base करके जो word यहाँ पर लिख्या है उस पर circle करना है जो गलत है उसको छोड़ देना है टीके जैसे कि मैं एक example दे देती हूँ यह है pan टीके तो यहाँ पर a है तो यह यहाँ पर pan पर बिदमे a है तो यह है हमारा a vowel sound का word यही bet यही mat तो इन तीन यह तीन है भावल एको base करके three words इसे करके circle करना और जो गलत है उसको छोड़ देना है ठीके next है यहाँ पर हमारा next है find the vowel and consonant and put them in the right box ठीके तो हमें यहाँ पर क्या करना है तो यहाँ पर दो box है एक vowel box है और एक consonant box है तो यहाँ पर कुछ लेटर लिखा हुआ है तो आपको यहाँ पर ढूणना है कौनसा vowel है और कौनसा consonant है जो घावल है वो घावल box में जो consonant है वो consonant box में आपको लिखना है ठीके तो next है हमारा match the picture with letter आपको यह तो easy है फिर भी मैं आपको बताती है हमारा यहाँ है capital है यहाँ पर है smaller भी यहाँ पर capital letter यहाँ पर बीच में कुछ pictures है तो जिनुरिली सब जानते हैं A for apple है तो हमें apple को यहाँ से connect करना है यहाँ पर small a में भी connect करना है इस तरह आपको यहाँ पर letter देखे picture के साथ आपको connect करना है ठीक है Thank you